नमस्ते बच्चों, कक्षा दस, विषय गणित और प्रश्नावली अपनी चल रही है सर्कल दसवीं। तो दस पॉइंट दो का जो एक भाग है वो अपने हल कर चुके हैं, दूसरे भाग को क्वेश्चन नंबर पाँच से अपने हल करना है। तो देखो पांचवा क्वेश्चन क्या दे रखा है कि सिद्ध कीजिए कि स्पर्श बिंदु से स्पर्श रेखा पर खींचा गया लंब वृत्त के केंद्र से होकर जाता है। क्या है स्पर्श? अपने क्या मान लो, अपने जो अब तक मान रहे हैं कि ये नब्बे डिग्री है, ये अब क्या करना है, प्रूव करना है। यहाँ पे क्या मान लो कि ये स्पर्श रेखा है आपकी ए बी, यहाँ पे कोई बिंदु पी और ये क्या है, केंद्र है ओ, ठीक है, ये केंद्र हो गया ओ पी। अपने इसको क्या मान लिया, ये नब्बे डिग्री नहीं माना अपने को, यहाँ पे कोई ओ डैश मान के यहाँ से जो रेखा खींची मानना कि ये क्या है, नब्बे डिग्री है, ये लंब है इस पर, ये मान लिया आपने, ठीक है। अपने इसको विरोधाभास प्रूव कर देंगे तो क्या हो जाएगा, केंद्र हो जाएगा, या ओ और ओ डैश को एक ही प्रूव कर देंगे। तो देखो जो P है वो से स्पर्श रेखा पर जो खींचा गया लंब है वो क्या है, O डैश से जाता है। तो ये O P, O dash P V, ये कौन कितने डिग्री का है, नब्बे डिग्री का। ये हमने क्या है मानना है कि O P V equal to नब्बे डिग्री, समीकरण नंबर एक। हम जानते हैं कि जो त्रिज्या होती है और वो स्पर्श रेखा पर क्या होती है, लंब होती है, ये हम जानते हैं। अपने को प्रूव करना है कि ओ और ओ डैश क्या है, एक ही है, ये प्रूव करना है ना। तो अपने ये प्रूव करने के लिए ये हमें पता है कि जो त्रिज्या है वो स्पर्श रेखा पर लंब होती है, तो ओ पी बी ये भी कितने डिग्री का होगा, 90 डिग्री का होगा। समीकरण नंबर दो, दोनों की तुलना करेंगे क्योंकि दोनों नब्बे नब्बे है तो ये दोनों क्या होंगे, बराबर होंगे कि जो ओ डैश है पी बी है बराबर होगा ओ पी बी के इक्वेशन फर्स्ट एंड सेकंड से, ये दोनों क्या होंगे, बराबर होंगे। तो लेकिन अपने आकृति को देखें तो आकृति को देखने पर ओ डैश इस साइड है, तो जो ओ डैश पी वी है वो छोटा लग रहा है, अपने इसको इस साइड किया है बिंदु थोड़ा सा, पी नब्बे डिग्री यदि ये है तो ये थोड़ा सा भी यदि इधर यहाँ भी होगा तो इसे छोटा लगेगा ना। कि आकृति को देखने से आप यहाँ पे क्या लिखोगे कि आकृति को देखने से क्या लग रहा है हमें, जो ओ डैश पी बी है वो क्या है, छोटा है कोण ओ पी बी से, ये क्या है, छोटा है, लेस देन है कोण ओ पी बी से। इसको समीकरण नंबर तीन दे दो, इसको समीकरण नंबर चार दे दो। यहाँ तक समझ में आया आपको? तो लेकिन आकृति को देखने पर अपने को ये लग रहा है और अपने क्या निकाला है कि ये बराबर है, तो क्या ऐसा हो सकता है क्या, कब संभव होगा? अब दोबारा से समझो इस बात को कि ये आपके पास है, यहाँ पे है कोई बिंदु P, ठीक है, ये है ए बी, यहाँ पे केंद्र है, केंद्र से ये रेखा खींचनी, एक, एक थोड़ा सा भी इधर बिंदु से रेखा खींचनी, क्या दोनों कोण बराबर हो सकती हैं क्या?
क्या दोनों कोण बराबर हो सकते हैं? नहीं। कब बराबर हो सकते हैं? ये जब O P equal to O dash P, ये दोनों क्या हो? संपाती हो। जब ये दोनों क्या हो? संपाती हो, एक ही रेखाएँ हो, तभी इक्वेशन नंबर जो तीन है वो पॉसिबल है। संपाती रेखा हो तब जाके ही जो इक्वेशन तीन कहती है वो पॉसिबल है, नहीं तो वो पॉसिबल नहीं है। तो अपने जो P से स्पर्श रेखा पर खींचा गया लंब है वो वृत्त के केंद्र से ही जाएगा, कहीं और से वो नहीं जाएगा। ये था आपका पांचवा क्वेश्चन। इसके बाद देखो छठा क्वेश्चन क्या दे रखा है। छठा क्वेश्चन कि एक बिंदु ए से जो एक वृत्त के केंद्र से पांच सेंटीमीटर की दूरी पर है, एक बिंदु है, देखो ये आपके पास क्या है, सर्कल है, ठीक है, जो वृत्त के केंद्र से पांच सेंटीमीटर, ये वृत्त का केंद्र है, यहां से जो बिंदु है ए वो क्या है, पांच सेंटीमीटर की दूरी पर है और स्पर्श रेखा की लंबाई कितनी है, चार सेंटीमीटर है और त्रिज्या ज्ञात करनी है। वही बात आ गई, ये नब्बे डिग्री है तो पांच का स्क्वायर इक्वल टू क्या होगा, चार का स्क्वायर प्लस ओ पी का स्क्वायर। पांच का स्क्वायर कितना होता है, पच्चीस, चार का सोलह प्लस ओ पी का स्क्वायर, तो ओ पी का स्क्वायर इक्वल टू क्या होगा, पच्चीस माइनस सोलह कितना, नौ। O P square equal to नौ, तो ओ पी की लंबाई कितनी हो जाएगी, तीन सेंटीमीटर। तो वृत्त की त्रिज्या कितनी आ गई अपने पास, तीन सेंटीमीटर आ गई। तो खासा इजी सा क्वेश्चन था आपका ये। इसके बाद देखो सातवां क्वेश्चन क्या दे रखा है कि दो केंद्रीय वृत्तों की त्रिज्याएं पांच सेंटीमीटर और तीन सेंटीमीटर है। ये देखो ये एक सर्कल ये है आपके पास, एक सर्कल इसके बीच है, दोनों की त्रिज्याएं दे रखी है पांच सेंटीमीटर और तीन सेंटीमीटर है। बड़े वृत्त की उस जीवा की लंबाई ज्ञात करो जो छोटे वृत्त को क्या करती हो, स्पर्श करती हो। इस जीवा की लंबाई ज्ञात करनी है जो छोटे वृत्त को क्या करती है, स्पर्श करती है। इस बिंदु पर ए पर स्पर्श करती है, इसको पी क्यू, ये क्या है, ओ है, डैश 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 डैश, ये ये आ गया अपने पास। अब देखो ये वाली तो क्या होगी, बड़े वृत्त की त्रिज्या, बड़े वृत्त की त्रिज्या कितनी है, पांच, और ये वाली क्या होगी, छोटे वृत्त की त्रिज्या कितनी है, तीन। तो अपने को क्या ज्ञात कर लेंगे ये, और उसी प्रकार उतना ही ये होगा, एक ज्ञात करके उसका दुगना कर दें, वो उसके क्या आ जाएगा, बराबर आ जाएगा कि पी ए बराबर क्या है, ए क्यू बराबर है, क्योंकि दोनों त्रिभुजों के अकॉर्डिंग ये भी पांच है ये भी तीन है, आपको समझ गए होंगे। तो अपने त्रिभुज एक की बात करें P A O, P A O में क्या है, पी ओ का स्क्वायर इक्वल टू बराबर है ओ ए का स्क्वायर प्लस पी ए के स्क्वायर के। पी ओ का स्क्वायर यानी कि पांच का स्क्वायर और ओ ए का स्क्वायर तीन का स्क्वायर, और ये हमें क्या ज्ञात करना है, इसका पच्चीस नौ plus P A square. P A square ज्ञात करना है तो पच्चीस में से नौ गए तो कितना आ गया, सोलह, तो पी ए की वैल्यू कितनी आ गई, चार, चार आ गई। तो पी क्यू इक्वल टू क्या है, P A plus A Q, यानी कि चार प्लस चार कितना हो गया, आठ सेंटीमीटर, कितना हो गया, आठ सेंटीमीटर हो गया। इसके बाद देखो आठवां क्वेश्चन क्या दे रखा है आठवां क्वेश्चन? एक वृत्त के परिगत एक चतुर्भुज बनाया गया है। परिगत यानी कि बाहर की साइड, ये आपके पास क्या है? सर्कल है, इसके क्या है? बाहर की साइड एक चतुर्भुज बनाया गया है। ये रहा आपका चतुर्भुज, इसको नाम दे दो ए बी सी डी। और वृत्त के जिन बिंदुओं पर स्पर्श कर रहा है उसको नाम दे दो पी क्यू आर एस। तो सिद्ध क्या करना है? ये हमें सिद्ध करना है। तो देखो ये सिद्ध करना है तो अपने को क्या पता है कि एक ही बिंदु से, एक ही बिंदु से वृत्त पर खींची गई दो स्पर्श रेखाओं की लंबाई क्या होती है? समान होती है। तो डी एक बिंदु है तो डी आर और डी एस क्या होंगे? बराबर होंगे। इसी तरह सी आर और सी क्यू क्या होंगे? बराबर होंगे। बी क्यू बी पी और ये सारे क्या होंगे? इसी प्रकार बराबर होते जाएंगे ना कि एक ही बिंदु से ये दोनों स्पर्श रेखाएं हैं, एक ही बिंदु से ये दोनों है, इससे ये है, इससे ये है। आपने देखो लिखते हैं कि डी आर इक्वल टू क्या है? डी एस। यहाँ पे ब्रैकेट में आप लिख दोगे कि एक ही बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखाओं की लंबाई क्या होती है? बराबर होती है। उसी तरह C R equal to C Q, C R equal to C Q equation number दो। उसी तरह B Q equal to B P, B P के दो चाहे बी क्यू कह दो, तो B P equal to B Q समीकरण नंबर तीन। फिर अपने पास क्या बच गया? A P equal to A S, A P equal to A S समीकरण नंबर चार। तो इन सभी का क्या कर दो? योग कर दो। Equation one plus two plus three plus four, left ये वाली साइड इस साइड जुड़ेगी, D R plus C R plus B P plus A P equal to क्या हो जाएगा? D S plus C Q plus B Q plus A S. अब देखो D R plus C R, D R plus C R क्या बन गया? सी डी। इसी तरह B P plus A P क्या बन गया? ए बी। इसी तरह डी एस और ए एस, डी एस और ए एस क्या बन गया? ए डी। और सी क्यू और बी क्यू क्या बन गया? प्लस बी सी। और ये भी, यही हमें क्या करना था? प्रूव करना था, और हमारा यही क्या हो गया? प्रूव हो गया। ये था अपना आठवां क्वेश्चन। इसी प्रकार आपको समझ में आया होगा, बहुत ही इजी क्वेश्चन था। इसके बाद देखो आगे के जो क्वेश्चन है वो अपने अगली वीडियो में करेंगे। धन्यवाद।